आखिर साउथ के दो सुपरस्टार BJP के नाम पर क्यों भिड़ गए? आप इन दोनों को जानते हैं, Prakash Raj और kiccha sudeep. दोस्तों, कर्नाटक में 10 मई को चुनाव है, लेकिन उससे पहले ही कर्नाटक की राजनीति में ये दो नाम जबरदस्त तरीके से तैर रहे हैं, Prakash Raj और kiccha sudeep. दोस्तों, ये पूरी कंट्रोवर्सी शुरू हुई तब जब ये खबर उड़ी कि kiccha sudeep, जो कि साउथ के सुपरस्टार हैं, बड़े स्टार हैं, वो BJP ज्वाइन कर सकते हैं कर्नाटक चुनाव से पहले। ना केवल BJP ज्वाइन कर सकते हैं बल्कि BJP के टिकट पर चुनाव भी लड़ सकते हैं। इसको लेकर BJP की तरफ से कुछ कहा नहीं जा रहा था और kiccha sudeep की तरफ से कुछ भी नहीं कहा जा रहा था। लेकिन इस बीच Prakash Raj, जो खुद भी साउथ के एक बड़े स्टार हैं और हिंदी फिल्मों में भी जाना पहचाना चेहरा है, वो सामने आ गए कहते हुए कि मैं पुख्ता तौर पर मानता हूं कि कर्नाटक में हार रही हताश भाजपा के जरिए फैलाई जा रही ये फर्जी खबर है। kiccha sudeep बहुत समझदार है, वो झांसे में नहीं फंसेंगे। यानी कि Prakash Raj ये गारंटी एक तरह से ले रहे थे कि वो kiccha sudeep को जानते हैं और वो कभी भी BJP ज्वाइन नहीं करेंगे। लेकिन इसके बाद हर कोई हैरान रह गया ये देखते हुए कि Prakash Raj जिस विश्वास से कह रहे थे कि kiccha sudeep BJP का हाथ नहीं थामेंगे, वो खुद सामने आ गए कहते हुए कि वो BJP के लिए न केवल प्रचार करेंगे बल्कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री बोम्मई को तो वो अपना मामा मानते हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में kiccha sudeep न केवल कर्नाटक में BJP के लिए प्रचार करने के लिए हामी भरते हुए दिखाई दिए, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि वो सीएम बोम्मई को से उनका पुराना रिश्ता है और वो उनको मामा मानते हैं और सिर्फ बोम्मई के लिए, मुख्यमंत्री बोम्मई के लिए ही वो BJP का प्रचार करने वाले हैं।
kiccha sudeep को लेकर इतने कॉन्फिडेंट Prakash Raj को जब ये जानकारी मिली कि kiccha sudeep BJP के लिए प्रचार करेंगे तो उन्होंने कहा कि ये सुनकर मैं हैरान और दुखी हूं।
हालांकि इसके बाद कई खबरें ऐसी भी उड़ी कि क्या kiccha sudeep वाकई BJP ज्वाइन करने वाले हैं। देखिए, BJP की कर्नाटक सरकार के परिवहन मंत्री ने एक्टर kiccha sudeep के BJP में शामिल होने को लेकर कह दिया कि ये BJP को फायदा पहुंचाने वाला काम है। उन्होंने कहा कि kiccha sudeep एक लोकप्रिय अभिनेता के साथ साथ एक बहुत ही लोकप्रिय नेता हैं, वो पूरे देश में एक बहुत बड़े कलाकार हैं, भाजपा को उनका समर्थन मिलेगा तो पार्टी को इससे बहुत फायदा होगा। अजीब बात है कि kiccha sudeep खुद कह रहे हैं कि वो केवल BJP के लिए प्रचार करेंगे, जबकि उनकी पार्टी के नेता और मंत्री कह रहे हैं कि वो BJP में शामिल हो गए हैं। इसके बाद kiccha sudeep फिर सामने आ गए और उन्होंने एक एयरपोर्ट में फिर साफ किया कि वो BJP में शामिल नहीं हुए हैं, वो केवल BJP के लिए प्रचार करेंगे। अब लोग सवाल ये उठा रहे हैं कि आखिर kiccha sudeep BJP को लेकर इतने ज्यादा इनसिक्योर क्यों हैं? वो साफ-साफ बोल सकते थे कि वो BJP पर गर्व करते हैं, एक ऐसी पार्टी जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और भारत में राजनीतिक फलक में जिसका सातवें आसमान पर इस समय सितारा बुलंद है, मैं उस पार्टी के साथ जुड़ रहा हूं। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने यही कहा कि मैं केवल BJP का प्रचार इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं मुख्यमंत्री बोम्मई को मामा मानता हूं, उनका बहुत सम्मान करता हूं, मेरे पुराने मित्र हैं। और एयरपोर्ट में भी उन्होंने साफ यही कहा कि मैं BJP ज्वाइन नहीं कर रहा हूं, मैं केवल BJP का प्रचार कर रहा हूं। तो अब विपक्षी ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिर kiccha sudeep BJP को लेकर क्या वाकई इतने इनसिक्योर हैं? आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? comment बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें।